ब्रह्मा जी ने देखा कहीं से अचानक एक कौवा आया, जल में गिरा और चतुर्भुज रूप लेकर वैकुंठ चला गया। उनकी बुद्धि चकरा गई, ये क्या हो गया? पुरापि नवम पुराणम, यानी जो पुरातन होने पर भी नूतन लगे वो है पुराण। वैदिक साहित्य में ऐसे 18 पुराण हैं और उन सब में सबसे बड़ा पुराण है स्कंद पुराण, जिसमें 18,000 श्लोक हैं। इस पुराण को सर्वप्रथम सुनाया था श्री नारायण ने ब्रह्मा जी को, फिर ब्रह्मा जी ने शिव जी को सुनाया, शिव जी ने अपने पुत्र स्कंद को सुनाया और स्कंद ने जैमिनी ऋषि को, और जैमिनी ऋषि ने इस पुराण को मंदराचल पर्वत पर रहने वाले ऋषियों की सभा में जाकर सुनाया था। और इसी पुराण में पुरुषोत्तम क्षेत्र श्री जगन्नाथपुरी की महिमा का विस्तार से वर्णन किया गया है। आप तो जानते ही हैं कि ब्रह्मा जी स्वयं भगवान विष्णु के नाभि कमल से निकले हैं। उनकी उत्पत्ति के बाद जब उन्हें कुछ समझ नहीं आया कि वे कौन हैं और उनके जीवन का उद्देश्य क्या है, तब उन्होंने भगवान की तपस्या की और फिर दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित। परम भगवान ने उनके हृदय में ज्ञान प्रकाशित किया, उन्हें बुद्धि और संसाधन दिए जिससे कि वे एक भौतिक सृष्टि की रचना कर सकें। अंत में जब ब्रह्मा जी ने भगवान की आज्ञा से सृष्टि की रचना कर ली तो उन्हें समझ आ गया कि ये भौतिक संसार दुखों का सागर होगा। यहाँ प्रत्येक जीवात्मा अपने अपने कर्मों अनुसार जन्म, मृत्यु, जरा और व्याधि के कष्ट सहन करेंगी। ये देखकर उनके मन में करुणा उत्पन्न हुई। इसका उपाय क्या हो सकता है, ये सोचकर उन्होंने भगवान श्री हरि से प्रार्थना की। नमस्ते जगदाधार शंख चक्र गदाधर यन्नाभि पंकजादेव जातो अहं विश्वसृष्टिकृत्। ब्रह्मा जी की प्रार्थना सुनकर भगवान नारायण गरुड़ पर आसीन होकर प्रकट हुए। अपने मधुर वचनों से उन्होंने कहा, सागरस्योत्तरे महान्ध्यास्तु दक्षिणे स प्रदेशः पृथिव्या हि सर्वतीर्थफलप्रदः। यानी लवण समुद्र की उत्तर दिशा में और महानदी के दक्षिण में जो प्रदेश स्थित है वह पृथ्वी के सभी तीर्थों का फल प्रदान करता है। जो वहाँ निवास करता है वह पवित्र होकर तुरंत ही मेरे आध्यात्मिक लोक में पहुँच जाता है। इस क्षेत्र की ओर बढ़ाया हुआ हर एक कदम पवित्र होता है। सृष्टि के सर्जन और संहार के समय ये क्षेत्र कभी भी प्रभावित नहीं होता। पृथिव्यां गोपितं स्थानं तव चापि सुदुर्लभं सुरासुराणां दुर्ज्ञेयं माययाच्छादितं मम। सुरासुरवतिक्रम्य वत्तेरहं पुरुषोत्तमे सर्वसङ्ग परित्यक्तस्तत्र तिष्ठामि देहभृत्। ये मेरा श्री क्षेत्र जो कि पृथ्वी पर गोपनीय है, वो आपके लिए भी दुर्लभ है। ये क्षेत्र देवता और असुरों के लिए दुर्ज्ञेय है और सदा मेरी माया से आच्छादित रहता है। मैं सुर असुर सभी का त्याग कर इस श्री पुरुषोत्तम क्षेत्र में निवास करता हूँ। इस प्रकार कहकर भगवान नारायण ने ब्रह्मा जी को पुरुषोत्तम क्षेत्र जाने के लिए आदेश दिया। जब ब्रह्मा जी वहां पहुंचे तो उन्होंने वहां श्री भगवान के नील माधव नाम के अत्यंत सुंदर स्वरूप के दर्शन किए, जो कि लक्ष्मी जी के साथ शोभायमान हो रहे थे। अभी तो वे उनके दैदीप्यमान स्वरूप के दर्शन कर ही रहे थे कि अचानक उन्होंने एक अद्भुत घटना देखी। एक कौवा कहीं से उड़ता हुआ उस स्थान पर आया। वहां पास में ही रोहिणी कुंड था। आकाश में उड़ते उड़ते वो कौवा अचानक से उस रोहिणी कुंड के जल में गिर गया। जैसे ही उसने इस कुंड के जल का स्पर्श किया, उसी क्षण वह कौवा चतुर्भुज रूप में परिवर्तित हो गया और आध्यात्मिक लोक में चला गया। ये देखकर ब्रह्मा जी को इस धाम की दिव्य महिमा का अनुभव हुआ और उन्होंने भगवान श्री विष्णु को प्रणाम किया। अगर आप भगवान जगन्नाथ और उनके धाम की ऐसी ही अनसुनी रहस्यमय कथाएं सुनना चाहते हैं तो आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कोई और भी है जिसे ये स्टोरी नहीं पता है तो उनके साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही रोचक कथाओं के साथ अगली कड़ी में। हरे कृष्णा।